Hi and welcome to the High Priestess Tarot. आप लोग खुश हो, हेल्दी हो, आई होप। सो शुरू करते हैं आज की रीडिंग। आज हम लोग देखेंगे आपका 22 january 2022 में dailymessages क्या है, आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो आज अपने पूरे दिन के लिए। ये रीडिंग कोई भी देख सकता है, बट uh, याद रखना ये एक general reading होगा, सो उतना ही लेना है आपको जितना रेजोनेट करे। एंड इस रीडिंग को बिल्कुल भी फोर्स नहीं करना है अपनी सिचुएशन के ऊपर। सो स्टार्टिंग ऑफ हमारे पास है the page of cups energy. So I see here that आज के दिन बहुत सारे लोग आप कुछ एक्सपेरिमेंटल कर रहे हो। सो मे बी आज आप कुछ नया ट्राई आउट कर रहे हो, मे बी एक नया ड्रेस, एक नया हेयर स्टाइल, नया डिश, नई जगह पे जा रहे हो। बट आई सी दैट आज आप कुछ ट्राई कर रहे हो, आज आप कुछ सक्सेसफुल um, करने की कोशिश कर रहे हो। सो मे बी आज आप कुछ नया सीख रहे हो, आज आप कुछ you know नया आइडिया को um, अपने लाइफ में ला रहे हो, रियलिटी बना रहे हो अपना। So I feel here that आज आप काइंड ऑफ कोशिश कर रहे हो, हार्ड वर्क पुट ऑन कर रहे हो किसी एरिया uh, um, में अपने लाइफ में। एट द सेम टाइम आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख रहे हो या आप खुद पे ज़्यादा लाइक uh, खुद को ज़्यादा फोर्स नहीं कर रहे हो कि मुझे ये करना ही होगा, मुझे इसमें सक्सेस चाहिए ही होगा। आप बस ट्राई कर रहे हो, आप बस एक एक कोशिश करके देख रहे हो क्या होता है, you know. That is what I feel here. What else? या three of cups. And I see बहुत सारे लोगों के लिए देयर इज अ सक्सेस या फिर एक good news that is coming, ठीक है। एंड ये गुड न्यूज़ आपके फैमिली या आपके फ्रेंड से हो सकता है, आपके वर्क सिचुएशन में भी हो सकता है। But I see here that आज आप काइंड ऑफ सेलिब्रेट कर रहे हो अपने लोगों के साथ। मे बी आप कुछ अच्छा खा रहे हो, मे बी आप कहीं पे जा रहे हो, um, किसी फ्रेंड के घर पे आप लोग पार्टी कर रहे हो, गैदरिंग हो रहा है, something that is happening. But आप डेफिनेटली यहाँ पे कुछ सेलिब्रेट कर रहे हो आज के दिन। आप कुछ लाइक uh, किसी चीज़ में आपको लगा है दैट आप बहुत ज़्यादा लकी हो या you know आपको लगा है दैट आप बहुत uh, कम टाइम में सक्सेस पा लिए हो या um, <clears throat> एक गुड न्यूज़ जिसका मे बी आपको इंतज़ार था एंड वो गुड न्यूज़ आपको मिल रहा है। सो देयर इज समथिंग जो is worth celebrating. We have the Five of Pentacles. I see here that there will be movement today. So maybe आप traveling कर रहे हो या फिर maybe um, आप के साथ लाइक आपको मिलने के लिए कोई ट्रैवल कर रहा है। बट आई सी दैट uh, कुछ लोग यहाँ पे कुछ कहीं पे जा रहे हो, लाइक आप अपने कंफर्ट जोन से निकल रहे हो। आपका जो कंफर्ट जोन था या आप जहाँ पे कंफर्टेबल फील करते थे, चाहे वो आपका घर हो, चाहे वो आपके चार फ्रेंड्स हो, आप काइंड ऑफ अपने uh, आप को थोड़ा सा एक्सपैंड कर रहे हो। मे बी आप थोड़े से नए लोगों से आज बात कर रहे हो, मे बी आप कुछ नया फ्रेंड बना रहे हो, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो, चाहे वो आपके घर के सामने के लोकेलिटी में हो, चाहे कहीं पे भी क्यों ना हो, आज आप काइंड ऑफ ओपन हो नई चीज़ों को एक्सपीरियंस करने के लिए। आई ऑल्सो सी हियर सबसे पॉजिटिव बात यह है कि आज आप खुद पे ज़्यादा हावी नहीं हो, आज आप खुद को ज़्यादा फोर्स नहीं कर रहे हो, आज आप खुद को ज़्यादा यू नो खुद से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख रहे हो। यू आर लाइक ठीक है, आप खुद को वो स्पेस दे रहे हो, वो वैल्यू, वो रिस्पेक्ट दे रहे हो दैट जो भी होगा आप एक्सेप्ट कर लोगे। We have the Magician and the Hanged Man situation. I definitely see that आज आपका लकी डे हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए, बिकॉज आज आप एक ओपन माइंड के साथ काम कर रहे हो, विदाउट एक्सपेक्टेशन, विदाउट एनीथिंग। आप ओपन हो कोई भी रिजल्ट को एक्सेप्ट करने के लिए, आप ओपन हो अपने आप को वो वैल्यू, वो रिस्पेक्ट देने के लिए, चाहे आप इस नई चीज़ में सक्सेस पाओ या फेल हो या जो भी क्यों ना हो। आई सी दैट आपको थोड़ा सा स्टक महसूस हो सकता है। ओवरऑल आपको लग सकता है आज के दिन में आप ज़्यादा कुछ नहीं किए, आ, जो भी आप किए वो बहुत कम चीज़ है, बहुत कम काम है, मे बी आप बहुत सारा काम नहीं निपटा पाए आज, but I guess that is okay. ऐसा नहीं है उसके लिए आप खुद को दोष दे रहे हो या कुछ बुरा हो रहा है आपके साथ, यू नो। सो अगर आप दिन में पूरा थोड़ा सा ही काम कर पाए फिर भी इट्स ओके। हर किसी के साथ ऐसा होता है, हर दिन इक्वल नहीं होता है। लेट अस सी आपके करियर सिचुएशन में क्या देख सकते हैं। Okay, we have the eight of swords energy. I see that आज आपके करियर सिचुएशन में um, आप काइंड ऑफ वो रोज़ का रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं करना चाहते। आज आपको मन नहीं है कि आप वो रोज़ का यूनिफॉर्म पहने या वो रोज़ का ऑफिस अटेंड करे या स्कूल अटेंड करे या फिर वो सेम काम फिर से करे। आई गेस दैट आज आपके मन में न्यू क्रिएटिव आइडियाज़ है। सो जो लोग क्रिएटिव काम करते हो, आई सी आज आपके लिए काफ़ी अच्छा दिन है। आज आप काइंड ऑफ बहुत कुछ कर पाओगे, बहुत सारी यू नो नई आइडियाज़ आपके माइंड में आएगा। आई ऑल्सो सी दैट आप ट्रैवल करना चाहते हो या ट्रैवल कर रहे हो, मे बी अपने क्लाइंट से मीट करने के लिए, मे बी किसी प्रोजेक्ट को ख़त्म करने के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए आप डेफिनेटली ट्रैवल कर रहे हो या आप डेफिनेटली बहुत सारा रिसर्च कर रहे हो, किसी से पूछ रहे हो, आप इंटरनेट में देख रहे हो। बट आई सी आज का दिन काफ़ी क्रिएटिव है। सो जो लोग क्रिएटिव फील्ड में नहीं हो, आपको थोड़ा सा बोरिंग महसूस हो सकता है, आपको लग सकता है दैट आज यू नो um, आज बेसिकली मन नहीं है वो सेम काम वापस से करने की। I also see that, uh, somehow you are making a new friend. Like आप रियलाइज कर रहे हो आज कि आपका कोई फ्रेंड पास्ट से है जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जो आपके काम के सिलसिले में आपको मदद कर सकता है, या आप लोग सेम काम करते हो, सेम स्कूल कॉलेजेस में हो, या फिर I can see you that आज आप एक नया फ्रेंड बना रहे हो, uh, अपने काम के जगह पे या अपने स्कूल कॉलेजेस में। एक नया पर्सन से मुलाकात हो रहा है, या फिर आप ऑलरेडी इस पर्सन को जानते हो बट आप दोनों का जो क्लोजनेस है वो आज बढ़ रहा है। आप दोनों like, uh, friendship kind of a start है आज, you know.
We have the Ace of Swords. I see here that, uh, आज आप काइंड ऑफ प्रैक्टिकल हो अपने काम को लेके। आज आप काइंड ऑफ, uh, लाइक सोच रहे हो क्या करना है क्या नहीं करना है। आज आप काइंड ऑफ प्लान कर रहे हो चीज़ों को, uh, but I also see that उस प्लान में आप काइंड ऑफ अपने आप को भी इंक्लूड कर रहे हो। सो, ऐसा नहीं है कि आप पूरा दिन काम करना चाहते हो या ऐसा कुछ। आई सी दैट आप काम के, uh, बीच में आप खुद के लिए भी एनफ टाइम निकाल रहे हो, मे बी, uh, कहीं पे जाके अच्छा लंच करने के लिए, कहीं पे अपना, uh, फेवरेट पर्सन से मिलने के लिए, घर में, uh, वापस आने के लिए, या कुछ आप प्लान कर रहे हो ताकि आपके पास वो एक्स्ट्रा टाइम हो, वो एक्स्ट्रा, uh, समय हो कि आप अपना फेवरेट चीज़ कर पाओ। Okay, uh, let us see your love situation here. Okay, the Emperor energy. I see that आज आप काइंड ऑफ अपने, um, लव सिचुएशन में कुछ लोगों के लिए मे बी आप किसी से नाराज़ हो या मे बी आप काइंड ऑफ अपने ईगो पे बैठे हुए हो, आप काइंड ऑफ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते। अगर आप सिंगल भी हो, आई सी दैट आज आप अपने पावर में हो, लाइक नो अदर वे। आप काइंड ऑफ इमोशनल हो बट आप वो दिखाना नहीं चाहते। आप इमोशनल हो किसी के बारे में अगर आप काइंड ऑफ उस चीज़ को शो नहीं करना चाहते। आपका जो पर्सनालिटी है आज वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी ज़्यादा बोल्ड है। Okay, now, um, I also feel here that कुछ लोग कुछ छुपा रहे हो अपने पार्टनर से या फिर, uh, अपने इमोशंस आप छुपा रहे हो दूसरे लोगों से। मे बी कोई क्रश सिचुएशन है यहाँ पे या, uh, कोई ऑलरेडी है आपकी लाइफ में जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, बट आई सी दैट आप लाइक ये रिलेशनशिप या तो छुपा हुआ है या आप काइंड ऑफ, uh, लोगों से छुपा रहे हो। Uh, आपके जो पर्सन है, I see here that communication हो सकता है इस पर्सन के साथ अगर आप दोनों का कनेक्शन लाइक सही है, नॉर्मल है, एंड आप लोग काइंड ऑफ कुछ डिसाइड कर रहे हो या तो फ्यूचर के बारे में या तो किसी झगड़ा या कॉन्फ्लिक्ट के बारे में। सो रिसेंटली अगर कोई भी कॉन्फ्लिक्ट, झगड़ा, प्रॉब्लम हुआ है, आई सी दैट आप दोनों काइंड ऑफ उस बारे में बात कर रहे हो उस चीज़ को सॉल्व करने के लिए। जो लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, आज के दिन आप काइंड ऑफ, uh, आप काइंड ऑफ उतने भी ज़्यादा इमोशनल फील नहीं करोगे एंड आई थिंक आपके पर्सन को लगेगा या फिर आज आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है दैट आप थोड़े से सेल्फिश हो या आप थोड़े से, uh, you know, um, आप उतना ज़्यादा केयर करना बंद कर चुके हो, आप उतना ज़्यादा सोचना, उतना ज़्यादा एनर्जी लगाना बंद कर चुके हो। सो आई थिंक सिचुएशन थोड़ा सा बैलेंस हो रहा है आप दोनों के बीच में। इक्वल गिव एंड टेक अगर नहीं था वो काइंड ऑफ इक्वल हो रहा है दैट आज आप अपना एनर्जी थोड़ा सा पुल बैक कर रहे हो एंड सामने वाला अपना एनर्जी थोड़ा सा गिव इन कर रहा है बिकॉज इस पर्सन को वो महसूस हो रहा है दैट आपका एनर्जी आज नहीं है। सो थोड़ा सा वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है आपके सिचुएशन में। अगर नहीं पता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन आप, uh, गूगल कर सकते हो, आपको मिल जाएगा आंसर।
So that is what overall I see is happening. कुछ खास नहीं, बट कुछ, uh, इतना you know इनसिग्निफिकेंट भी नहीं। जो भी हो रहा है अच्छा ही हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है एंड इम्पोर्टेंट हो रहा है। So thank you so much for watching. That is what I have for you and I hope आपका दिन, uh, बहुत ही अच्छे से बीते। All the best, good luck to you and thank you. Uh, मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care and goodbye.